दोस्तों, आज की इस वीडियो के अंदर हम आप सभी के साथ में अपनी class 6 polity सब्जेक्ट को स्टार्ट करेंगे, जो कि आपका सोशल स्टडी के अंदर रहता है, और इसका chapter 1 को हम स्टार्ट करेंगे जो कि आपका है अंडरस्टैंडिंग डाइवर्सिटी। यानी आज हम अपनी डाइवर्सिटी को यहाँ पे समझने वाले हैं। और मैं आप सभी को यहाँ पे रिमाइंड करा दूँ कि मैंने आप सभी के लिए पूरी हिस्ट्री की और आपकी पूरी पूरी साइंस की प्लेलिस्ट बना के पहले से अपने चैनल के ऊपर अपलोड कर दी है, और अगर आपने उसको अभी तक नहीं देखा है तो उसको जाकर आप ज़रूर से देख लेना। तो चलो हम आज के चैप्टर को फटाफट से स्टार्ट करते हैं और कंटिन्यू करते हैं। तो यार आज के चैप्टर को स्टार्ट करने से पहले आपकी बुक के अंदर जो आपका नेशनल एंथम है ना हमारे इंडिया का, उसका यहाँ पे मीनिंग हमें बता रखा है। अब इसको तो मैं आपको बोल के नहीं बता सकता क्योंकि मैं अभी छत के नीचे बैठा हूँ और छत के नीचे हम अपने नेशनल एंथम को कभी भी नहीं गा सकते, इसलिए मैं क्या करता हूँ, यहाँ पे आप सभी को उसका डायरेक्टली मीनिंग बता देता हूँ। और वैसे भी आप सभी ने अपने नेशनल एंथम को तो यहाँ पे स्टडी कर रखा होगा खुद से ही, और आप गाते भी होंगे इसको। तो चलो इसके मीनिंग की यहाँ पे हम बात करते हैं और आपको मैं इसका कोर पॉइंट यहाँ पे बता दूंगा। तो यहाँ पे बोलता है, thou art the ruler of the minds of all people, dispenser of India destiny, the name rouse the heart of the Punjab, Sindh, Gujarat and Maratha of the Dravida and Odisha and Bengal. अब बच्चों इसका मतलब आप सभी को ये बताता है कि जो भी हमारा ये देश है, हमारा इंडिया है, ये हम सभी के दिलों और दिमाग में राज करता है और ये हम सभी को बिल्कुल प्रिय है, हम सभी इसको बहुत ज़्यादा प्यार करते हैं। उसके बाद कहता है कि जो आपका ये इंडिया का नेम है ये हम सभी के दिलों में राज करता है, जो कि आपके पंजाब, सिंध, गुजरात, मराठा, द्रविड़ा, उड़ीसा, बंगला सभी के लोग हैं, सभी रीजन हैं, उन सभी में जो लोग रहते हैं उन सभी के दिलों पर ये हमारा राज करता है। अब इसी के साथ आपको आगे भी एक वर्ड बोलता है, it echoes in the hill of Vindhyas and Himalayas, mingle in the music of Yamuna and Ganga and is chanted by the waves of the Indian sea. और जो हमारा ये नाम है, हमारा इंडिया है, इसको बार बार इसकी आवाज़ हमारी इन पहाड़ियों में गूंजती है, आपकी विंध्यास की और आपकी हिमालयाज़ की। साथ में उसकी जो साउंड है वो आपकी यमुना और गंगा के म्यूजिक के साथ में मिंगल हो जाती है, यानी कि मिल जाती है। और यही गाथा आपके देश की बार बार आपका जो हमारा भारतीय समुंदर है वो भी गाता है। They pray for the blessing and sing by the praise. The saving of all people waits in the hands, though dispenser of Indian destiny, victory, victory to thee. अब यहाँ पे यही बात बताते हैं कि हमारा भारत सबसे महान है, ये हर बार जीतता है, हम सभी के दिलों पे ये राज करता है और हम सभी को दिलों से प्यारा है। यानी कि यहाँ पे बेसिकली हम तब क्या करते हैं, जब कभी भी हम अपने नेशनल एंथम को गाते हैं, हम अपने भारत की महानता को यहाँ पे बताते हैं। तो आज आप अपने नेशनल एंथम का क्या समझ चुके हैं, यहाँ पे आपके नेशनल एंथम का क्या मीनिंग होता है, ठीक है। तो चलो अब फटाफट से अपने चैप्टर को स्टार्ट करते हैं। तो सबसे पहला आपको यहाँ पे ओवरव्यू देगा आपके चैप्टर का, जो कि है अंडरस्टैंडिंग डाइवर्सिटी। तो यहाँ पे बोलता है, look around you in the classroom, do you see anyone looks exactly like you. तो यहाँ पे आप सभी को बोलता है कि आप अपने क्लासरूम में अपने आसपास देखो, क्या कोई आपके जैसा आपको सेम टू सेम दिखाई देता है।
In this chapter you will learn the people are different from each other in many ways. आप इस चैप्टर के अंदर यहाँ पे जानने वाले हैं कि लोग एक दूसरे से बिल्कुल अलग होते हैं बहुत सारे तरीकों के अंदर। Not only do they look different but they might also belong to different religion, culture and religious background. अब यहाँ पे आप सभी को बताता है कि जो आपके लोग होते हैं वो अलग दिखते ही नहीं सिर्फ, साथ में जो उनके रिलीजियस बैकग्राउंड होते हैं, कल्चरल बैकग्राउंड होते हैं और वो क्या रिलीजियन फॉलो करते हैं, ये सभी चीज़ें भी उनकी अलग-अलग होती हैं। These differences enrich our lives in many ways and also make more fun. अब कहते हैं कि जो ये सभी चीज़ें होती हैं ना, हमारी अलग-अलग होना, ये हमारी लाइफ को बहुत ज़्यादा इनरिच कर देती हैं, अच्छी बना देती हैं और ये हमें बहुत मज़ा देती हैं हमारी ज़िंदगी के अंदर। All these different people who came from all kind of background and belong to all kind of religions and cultural help to make India so interesting and so diverse. अब कहता है कि जो भी यहाँ अलग-अलग प्रांतों से लोग आते हैं और अलग-अलग कल्चर के लोग यहाँ पे आते हैं, वो सभी यहाँ पे आते हैं, उससे क्या होता है, हमारे इंडिया की डाइवर्सिटी बढ़ती है और हमारा इंडिया और भी ज़्यादा इंटरेस्टिंग हो जाता है। What does diversity add to our lives. अब आपके माइंड में क्वेश्चन आया हुआ कि भाई डाइवर्सिटी हमारी ज़िंदगी को रोज़ की क्या चीज़ देती है। How did India became like this, और जो आपका इंडिया है वो ऐसा कैसे बना। Are all kinds of difference a part of diversity, क्या हमारे अंदर कोई और भी डिफरेंस है हमारी डाइवर्सिटी के अलावा। Can diversity also be a part of unity, और जो आपकी डाइवर्सिटी है क्या उसके अंदर भी यूनिटी हो सकती है, क्या वो भी यूनिटी का पार्ट बन सकती है। Read this chapter to find some answer. तो इस चैप्टर के अंदर हम इनसी, इन्हीं सब क्वेश्चंस के आंसर को जानने वाले हैं जो कि आपके माइंड में ऐसे ऐसे आए होंगे। तो चलो फटाफट से स्टार्ट करते हैं। लेकिन उससे पहले आप इन बच्चों की ड्राइंग्स को देखो। यहाँ पे तीन बच्चों ने अलग-अलग टाइप की ड्राइंग यहाँ पे बनाई है, ठीक है। आप एक बार इनको नोटिस करो, फिर हम आगे कंटिन्यू करते हैं। तो अब आगे बोलता है three childrens around your age have drawn the figures above. अब जो मैंने आपको यहाँ पे पीछे फिगर्स दिखाए थे ना, आपकी एज के तीन बच्चों ने इन फिगर्स को बनाया है, ठीक है। Use the empty box to draw your figure in your drawing similar to any one any of the other. अब कहते हैं आप एक काम करो, जो यहाँ पे आपको खाली स्पेस दिया है ना आपकी बुक के अंदर, यहाँ पे आप अपनी खुद की ड्राइंग बनाओ और आप देखो कि क्या आपकी ड्राइंग इनसे थोड़ी सेम रहती है या फिर क्या इनके जैसी दिखाई देती है या फिर बिल्कुल अलग है। The chance are that your drawing is quite different from the other three. अब बिल्कुल बहुत ज़्यादा चांस है कि जो आप ड्राइंग बनाओगे, आपकी ड्राइंग होगी वो इन तीनों से बहुत ज़्यादा अलग होगी। Which you can see are quite different from each other. तो आप इससे क्या समझेंगे कि आप सभी की ड्राइंग एक दूसरे से बिल्कुल अलग है।
This is because each one of us has a unique drawing style. We not only don't look exactly like each other but also different in terms of the language we speak. अब कहता है कि इससे हमें क्या बात समझ में आती है कि हम सभी की बिल्कुल हम एक जैसे से दूसरे से अलग दिखते ही नहीं, हमारी ड्राइंग ड्राइंग भी बिल्कुल अलग अलग है और साथ में जो हम भाषा बोलते हैं वो भी हमारी अलग अलग होती है। Our cultural backgrounds, the religious ritual we observe and of course the way we draw. अब यहाँ पे कहता है कि जो हम रिलीजियन फॉलो करते हैं, जो हमारा कल्चर है, वो भी सभी से अलग हमारा रहता है, ठीक है। तो चलो अब हम आगे बात करते हैं। तो बच्चों अब बोलता है fill out the following information about yourself. When I go out I like wearing. अब यहाँ पे बोलता है कि जो यहाँ पे खाली बॉक्स है इनके अंदर आपको अपनी डिटेल्स को यहाँ पे फिल करना है। तो आप एक काम करना है, मेरे को कमेंट्स में इन डिटेल्स को आप बता सकते हो। अब यहाँ पे सबसे पहला क्वेश्चन आपके पास आता है when I got out I like wearing. जब आप बाहर जाते हैं तो क्या चीज़ पहनना पसंद करते हैं। At home I speak in, और जब आप घर पे होते हैं तब कौन सी भाषा का आप यूज़ करते हैं। अब नेक्स्ट क्वेश्चन है माय फेवरेट स्पोर्ट इज, आपका प्रिय खेल कौन सा है। उसके बाद नेक्स्ट क्वेश्चन आता है I like reading books about, आप कौन सी बुक्स को पढ़ना पसंद करते हैं। अब आगे बोलता है now ask your teacher to help you check how many of you have similar answer. अब क्या कीजिए, आप अपने टीचर को बोलिए कि भाई वो चेक करेगा कि आप सभी में से कितने बच्चों के आंसर यहाँ पे सिमिलर आए हैं। Is there anyone whose list matches yours, क्या किसी की लिस्ट ऐसी भी है जो आपकी लिस्ट से बिल्कुल मैच करती है? तो ऐसा कोई भी बच्चा नहीं होगा, क्योंकि हर एक की चॉइस और हर एक की हमारी जो इच्छाएं होती हैं वो बिल्कुल अलग होती हैं। Probably not, but many of you may have similar answer. How many like reading the same kind of books. अब यहाँ पे बताता है बट ऐसा भी हो सकता है कि आप में से कुछ बच्चों के आंसर सेम हों, लेकिन सभी क्वेश्चंस के आंसर सेम होंगे ऐसा बिल्कुल भी नहीं है। और यहाँ पे फिर बोलता है कि आप ये देखो कि कितने ज़्यादा बच्चे एक तरह की बुक्स को पढ़ना पसंद करते हैं। How many different language are spoken by students in your class, और इससे आपको ये भी पता चलेगा कि जो आपकी क्लास के अंदर बच्चे हैं वो कितनी ज़्यादा अलग अलग भाषाओं का यूज़ करते हैं। By now you must have recognized the many ways in which you are quite like some of your classmates and other way in which you are different from them. अब आप देखोगे इससे आपको पता चलेगा कि आप काफ़ी ज़्यादा चीज़ों में तो अपनी क्लासमेट्स के जैसे ही हो, लेकिन काफ़ी कुछ चीज़ों में उनसे अलग भी हो। तो चलो इसी के साथ अब हमारी बात आती है मेकिंग फ्रेंड्स टॉपिक से रिलेटेड। तो यहाँ पे आपको एक स्टोरी बताने वाला, तो चलो इसको भी फटाफट से स्टार्ट करते हैं। तो यहाँ पे बोलता है do you think it would be easy for you to make friends with someone who was very different from you. तो यहाँ पे बोलता है कि क्या उस किसी ऐसे इंसान को फ्रेंड बनाना ईजी होता है जो कि आपका दोस्त बिल्कुल भी नहीं है और आपसे बिल्कुल डिफरेंट है। Read the following story and think about this. और यहाँ पे बोलता है आप इस स्टोरी को ध्यान से पढ़ो और इसके बारे में सोचो।
तो अब इस स्टोरी में बोलता है I had meant it is a joke, a joke made up for a small ragged boy who sold newspaper at the Janpath crossing at a busy intersections. Every time I cycle pass he would run after me holding out the English paper and screaming out the evening headlines in a mixture of Hindi and English words. अब यहाँ पे एक लड़के की बात आपको बताते हैं कि वो कहता है कि मेरे को एक लड़के को देख के हंसी आती है। अब किसको देख के हंसी आती है? जब मैं भी मैं अपने जनपद नगर के क्रॉसिंग पे पहुंचता हूँ, यानी कि उस चौराहे के ऊपर पहुंचता हूँ क्रॉस करने के लिए, तभी एक लड़का मेरे तरफ भागा भागा आता है और वो इंग्लिश का न्यूज़पेपर लेके आता है हर बार, और क्या करता है उसमें कुछ लाइंस को पढ़ देता है हिंदी और इंग्लिश के मिलाकर, और कहता है मेरे को सर आप इसको ले लो, भाई आप इसको ले लो। This time I stopped by the pavement and ask for the Hindi paper. और इस बार मैंने क्या किया, उस लड़के को यहाँ पे रोका और कह, कहा कि भाई तू मेरे को इंग्लिश मत दे, मेरे को हिंदी न्यूज़पेपर दे दे। His mouth fell open, तभी उसका जो माउथ था वो खुला का खुला रह गया उस लड़के का। तो चलो आगे स्टोरी को जानते हैं। आगे बोलता है you mean you know Hindi, he ask. तो उसके बाद वो लड़का बोलता है मतलब आपका कहना ये है कि आप हिंदी भाषा को भी जानते हैं। Of course I said I paid for the paper, why, what did you think. तो यहाँ पे वो लड़का उसको बताता है कि हाँ मैं बिल्कुल जानता हूँ हिंदी भाषा को, तुमने क्या सोचा कि मैं नहीं जानता हूँगा। तभी वो लड़का बोलता है he paused but you look so अंग्रेज, he said you means you can even read Hindi. तो यहाँ पे बोलता है नहीं भैया आप मेरे को थोड़े अंग्रेज टाइप दिखाई देते हो, इसलिए मैंने आपको ऐसा कुछ बोला, और मेरे को बिल्कुल विश्वास नहीं हो रहा है कि आप हिंदी न्यूज़पेपर भी यहाँ पे पढ़ सकते हो। अब आगे बोलता है of course I can, I said this time a little impatiently, I can speak and read write Hindi, Hindi is one of the subject I study in school. तो वहाँ पे बताता है वो लड़का नहीं भाई ऐसी बात नहीं है, मैंने हिंदी भी पढ़ी है मेरे स्कूल के अंदर। तभी आती है सब्जेक्ट की बात, बोलता है सब्जेक्ट ही आस्क। तो तभी उस लड़के के माइंड में क्वेश्चन आता है इस न्यूज़पेपर वाले के में, वो उस दूसरे वाले लड़के को बोलता है कि भाई ये सब्जेक्ट क्या चीज़ होती है, ठीक है। अब वो तो कभी स्कूल में गया नहीं था तो उसे सब्जेक्ट के बारे में क्या पता। तो आगे बोलता है how could I explain what a subject was to someone who had never been to school. तभी ये बात ये ऑथर बोलता है कि मैं किसी इंस-, ऐसे इंसान को कैसे बता सकता हूँ कि सब्जेक्ट क्या चीज़ होती है जो कभी स्कूल के अंदर गया ही नहीं। Well, it is something I began, but the lights changed and the honking behind me grew a hun-, hundredfold and I let myself be pushed along with the rest to, of the traffic. अब यहाँ पे बताते हैं कि क्या होता है। फिर मैं उसको सब्जेक्ट के बारे में कुछ बातें बताने की कोशिश करता हूँ, लेकिन तभी यहाँ की जो लाइट थी वो चेंज हो जाती है, यानी कि ग्रीन हो जाती है, और जो मेरे पीछे कार्स थी वो मेरे को हॉर्न देती हैं और मेरे को यहाँ से चले जाना पड़ता है, ठीक है। अब चले जाने के बाद क्या होता है, the next day he was there again. और क्या होता है, जब मैं अगले दिन वहाँ अगेन से पहुँचता हूँ तो वो वहाँ पे लड़का खड़ा था और मेरी तरफ क्या कर रहा था, स्माइल कर रहा था and holding out a Hindi paper, और उसके साथ में एक हिंदी का अखबार भी था। भैया ही सेड आपका अखबार, तभी वो कहता है भैया ये लो आपका अखबार।
अब बताइए ये सब्जेक्ट क्या चीज़ है। और वो पूछता है कि भाई अब बताओ कि ये सब्जेक्ट क्या चीज़ है। The English word surround sounded strange on his tongue. और ये जो इंग्लिश का वर्ड था ना उस लड़के को बार बार चुभ रहा था, जानने की उसको इच्छा हो रही थी। It sounded like its other meaning in English to be ruled by someone else. तभी क्या होता है कि उसको लगता था कि भाई ये मीनिंग ऐसा कुछ है, यानी किसी के नीचे रूल करना, ठीक है। Oh it's just something to study I said and then because the red light had gone on. अब कहता है कि तभी मैं उसको बोलता हूँ नहीं भाई ऐसा कुछ मीनिंग नहीं है, इसका मतलब बस स्टडी से रिलेट करता है और कुछ नहीं है। तभी यार क्या होता है, लाइट चेंज हो जाती है और मेरे को वहाँ से जाना पड़ता है। Come on I ask him have you ever been to school. और उससे पूछता भी है कि क्या कभी तुम स्कूल गए हो वहीं। नेवर ही आंसर। तभी वो लड़का बोलता है नहीं मैं कभी स्कूल नहीं गया। एंड ही एडिड प्राउडली, और साथ में गर्व के साथ बोलता है I begin working when I was so high. He measured himself against my cycle seat. He first first my mother used to come with me but I can do it alone. कहते हैं कि पहले तो क्या था, मेरी मम्मी मेरे साथ मेरे अखबार को यहाँ पे बिकवाने के लिए आती थी, लेकिन अब मैं बड़ा हो चुका हूँ, आप अपने साइकिल की सीट के साथ मेरे को मैच करके देख सकते हो। और यहाँ पे इसलिए मैं अपने अखबार को अब खुद से बेचता हूँ और मैंने बहुत जल्दी अपना काम और धंधा पकड़ लिया है। अब मैं ऐसे ही काम करता हूँ, मैं स्कूल नहीं जाता। वेयर इज़ योर मदर. तभी वो लड़का पूछता है कि तुम्हारी मम्मी कहाँ है। I ask but then the light changed and I was off. तभी लाइट चेंज हो जाती है और उसको वहाँ से जाना पड़ जाता है। I heard him yell for somewhere behind me, she is in Meerut with rest was drawn out. अब कहता है कि तभी मेरे को पीछे से कहीं से आवाज़ आती है उस लड़के की, वो कहता है कि मेरी मम्मी मेरठ के अंदर है, बाकी सब डूब गए। तो उसको ऐसी कुछ आवाज़ आती है, ठीक है। तो यार आज की स्टोरी के अंदर इतना ही और आज का पार्ट हम यहीं पे एंड करेंगे। अब अगले पार्ट की वीडियो मैं आप सभी के लिए जल्दी ही लेके आऊँगा और आपको उसको डिटेल में एक्सप्लेन करूँगा। तो ठीक है, अगर, अगर आप उसको मिस बिल्कुल भी नहीं करना चाहते तो हमारे चैनल को subscribe कर लीजिए और साथ में आपको कुछ ऐसी बेल भी दिखाई देगी, उसको भी आप दबा लेना, ठीक है। तो आपसे मिलते हैं अगली वीडियो में, तब तक के लिए दोस्तों बाय बाय।